मैंने आपको पिछली ghazal में बता दिया था कि ghazal मूलतः उर्दू की विधा है, जो दुष्यंत कुमार हमारे यहाँ हिंदी में लेकर आए हैं। और दुष्यंत कुमार हिंदी साहित्य गालिब भी कहे जा सकते हैं, क्योंकि उन्होंने जिस सरलता के साथ, जिस सहजता के साथ गज़लों का प्रयोग किया वे प्रशंसनीय तो है ही, साथ ही पठनीय, सराहनीय भी हैं, क्योंकि हम जब ghazal को पढ़ते हैं तो हमेशा उर्दू और उर्दू दा लफ्ज़ हम पे हावी होते हैं। के और हिंदू, हिंदी और हिंदुस्तानी के लफ्ज़ों का इस्तेमाल करके और सहजता और सरलता के साथ भी बगैर अपने ज्ञान का तड़का लगाए हुए कोई भी मुश्किल से मुश्किल बात ghazal में किस तरह से कही जाती है। मैंने आपको बता दिया था कि ghazal जिसके लिए लिखी जाती है, जिस शेर का ghazal पर सर्वाधिक प्रभाव होता है या जिसे शायर चाहता है या जिसे ghazal गो चाहता है कि वो बहुत ही महत्वपूर्ण उसका शेर है, तो वह उसे हासिले शेर के रूप में रखता है। ghazal का पहला मतला, पहला शेरों में से जो पहला मतला होता है वह मिसराए अव्वल कहलाता है और उसका जो जवाब होता है वह मिसराए सानी कहलाता है। ये बात हम लोग कर चुके थे। अब हम हिंदी साहित्य के महनीय विद्वान दुष्यंत कुमार की ghazal पढ़ेंगे, खंडहर बचे हुए हैं। खंडहर बचे हुए हैं, इमारत नहीं रही, अच्छा हुआ कि सर पे कोई छत नहीं रही। दुष्यंत कुमार समाज को, समाज बोध को लेकर चलने वाले शायर हैं। दुष्यंत कुमार लिखते हैं कि अच्छा हुआ खंडहर बचे हुए हैं, खंडहर अभी बाकी हैं लेकिन इमारत खत्म हो चुकी है। अच्छा हुआ कि सर पे कोई छत नहीं रही, अब किसी प्रकार का कोई डर नहीं रहा। कैसी मशाले लेके चले थे तीरगी में आप, जो रोशनी थी वो भी सलामत नहीं रही। कैसी मशाले लेकर के आप अंधकार में चले थे, जो रोशनी थी वो भी नहीं बची रही। जो सलामत रहना माने बचा रहना, जो रोशनी थी वो भी खत्म हो गई। अर्थात इस समाज में, इस समाज में कोई परिवर्तन नहीं हो पाया और परिवर्तन होता भी तो आ, लोग जो है वो परिवर्तन को परिष्कृत नहीं कर पाए और धीरे धीरे समाज से जो नेतृत्वशीलता की या परोपकार की या मानवीय मूल्यों की जो रोशनी ने सारी उम्र, तमाम मतलब पूरी उम्र अकेले सफ़र किया, लेकिन फिर भी हम पे किसी खुदा की इनायत नहीं रही। अर्थात जो किया है वो हमने खुद किया है।
कोई भी गॉड फादर या कोई भी किसी तरह का आ, हमारे पर हमारे जो है वो नहीं रहा कि कोई हमारे पीछे नहीं रहा और हमने तमाम उम्र सारी उम्र अकेले सफ़र किया है। मेरे चमन में कोई नशेमन नहीं रहा, यूँ कहो कि बर्क की दहशत नहीं रही। मेरे चमन में, मेरे बाग में, कवि कहना चाहता है कि मेरी ज़िंदगी में कोई नशेमन नशेमन कहते हैं घोंसले को, घर को, कोई नशेमन नहीं रहा, कोई घोंसला नहीं रहा, या यूँ कहो, या इस तरह कहो कि बिजली की दहशत नहीं रही कि कब बिजली आएगी, कब संकट आएँगे और वो मेरे जीवन पे आ जाएँगे। तो मेरी ज़िंदगी में कोई किसी भी तरह की कोई मुसीबत, कोई आ, मैंने कुछ इस तरीके से अपने आप को तैयार किया कि मैं अपनी ज़िंदगी में संकटों से ग्रस्त रहा और मेरे पास अपना कोई घर नहीं रहा। बर्क बर्क यहाँ कहते हैं बिजली को। हमको पता नहीं था, हमें अब पता चला इस मुल्क में हमारी हुकूमत नहीं रही। हमको पता नहीं था, हमें अब पता चला कि इस मुल्क में हमारी हुकूमत, हमारा शासन नहीं रहा, शासन चला गया और लोग मिलने वाले मित्रता खत्म हो गई। कुछ दोस्तों से वैसे मरासिम नहीं रहे। मरासिम कहते हैं संबंधों को, कि कुछ दोस्तों से वैसे संबंध नहीं रहे, कुछ दुश्मनों से वैसी अदावत नहीं रही। अदावत कहते हैं दुश्मनी को। कुछ दोस्तों से वैसे हमारे संबंध नहीं रहे, मतलब दोस्तों से भी हमारी जो है दुश्मनियाँ होती चली गई, दोस्तों से हमारे संबंध खत्म हो चुके और दुश्मनों से वैसी भी दुश्मनी नहीं रही। लोगों को किसी से कोई मतलब ही नहीं है। जैसे आजकल का जो परिवेश चल रहा है, जो आजकल का जो माहौल चल रहा है, लोगों को किसी से कोई मतलब नहीं है। पास के घर में यदि कोई मृत्यु हो जाए करे, लोग आपस में संबंध पहले की तरह नहीं रह गए। बेटी, पहले बेटी पूरे मोहल्ले की हुआ करती थी, शादी होती थी, मोहल्लों में रौनक होती थी, कोई मर जाता था तो पूरा मोहल्ला दुखी होता था, लेकिन अब वैसी बातें नहीं रही। सब कुछ खत्म होता चला गया। भौतिकवाद की दौड़ में इंसान इतना अंधा हो गया कि वो धीरे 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 अपनी अपनी वसल को, अपनी वफा को, अपनी उसको ख़त्म करने लग गया। हिम्मत से सच कहो तो बुरा मानते हैं लोग, रो रो के बात कहने की आदत नहीं रही। हिम्मत से यदि सच कहा जाए, हिम्मत से कुछ कहा जाए तो लोग बुरा मानने लगते हैं, लेकिन रो रो करके बात कहने की मेरी आदत नहीं रही। मैं रो रो करके अपने दुखड़े सुनाने की मेरी आदत नहीं, मैं अपने दुखड़े अब किसी को नहीं सुनाता। सीने में ज़िंदगी के अलामात हैं अभी। सीने में ज़िंदगी जीने के लिए कुछ है तो सही, कुछ बात, कुछ सामान तो है। गो ज़िंदगी की कोई ज़रूरत नहीं रही, पर फिर भी ज़िंदगी जीने की कोई ज़रूरत नहीं रही। मन में एक तरीके से वितृष्णा का भाव है। आप यह सोचेंगे कि दुष्यंत कुमार शायद पलायनवादिता की बात करते हैं, लेकिन वो पलायनवादिता की नहीं, एक तरीके से तंज कसने की बात करते हैं, एक तरीके से व्यंग करने की बात करते हैं कि ज़िंदगी में कुछ बचा ही नहीं है। लोग इतने स्वार्थी, आजकल का जो माहौल चल रहा है उसमें लोग इतने स्वार्थी, इतने आ, कहा जाए कि इतने बेकार, इतने बेजान हो गए हैं कि स्वार्थ के वशीभूत होकर के लोग सारे काम करते हैं। और ये कहा जाए कि अलामत, ज़िंदगी की अलामत, ज़िंदगी बाकी है लेकिन जीने की इच्छा खत्म हो गई है। क्यों लोगों के आ, कहा जाए कि लोगों के जो भावनाएँ हैं, लोगों की जो वो सब खत्म होने लगी है। पहले जो संबंध होते थे वो निभाता था। मोहल्ले की बेटी है, बेटी का मतलब मोहल्ले की बेटी, माँ मतलब मोहल्ले की माँ। लेकिन जैसे जैसे भौतिकवाद हावी हुआ, जैसे जैसे स्वार्थ हावी हुआ, जैसे जैसे परवशता हावी हुई, जैसे जैसे लोग ज़िंदगी एक रेस बना ली है लोगों ने, जितना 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 भौतिकवाद, जितनी जितनी वायवीयता बढ़ गई है, उतना सब कुछ खत्म होता जा रहा है। संबंध वैसे पहले की तरह रह ही नहीं गए हैं। पहले साथ बैठ के औरतें, पाँच औरतें बातें किया करती थी, अब वो दृश्य देखना भी दुर्लभ हो गया। तो दुष्यंत कुमार कहते हैं कि हमारा समाज ये किस दिशा में बढ़ रहा है, आखिर हम किस दिशा में बढ़ रहे हैं और किस दिशा में हमें जाना चाहिए, हमें यही नहीं मालूम है। हमारे संबंध खत्म होते जा रहे हैं, हम एक भौतिकवाद की अंधी दौड़, अंधी स्वार्थ की एक अंधी दौड़ में दौड़ते चले जा रहे हैं, जिसमें से हम कभी कुछ आपस में एक दूसरे को नहीं कह, कहा जा रहा। लोग खत्म होते चले जा रहे हैं, लेकिन फिर भी उनकी दौड़ न मालूम कहाँ जा कर के समाप्त होगी।